Hello everyone, welcome to ookul. India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस certificate physical and human geography GC Leong geography को हम लोग आगे बढ़ाते हैं और इस कोर्स के हम लोग इस बुक के चैप्टर सेकंड में हम लोग बात कर रहे हैं। पिछले पार्ट में हम लोगों ने इस चैप्टर को स्टार्ट किया है, that is the earth's crust, ठीक है। और पिछले लेक्चर में जैसे कि हम लोगों ने बात की थी कुछ टाइप्स ऑफ रॉक्स के बारे में, वहां पर हमने तीन टाइप्स के रॉक होते हैं उनके बारे में पढ़ा था, जैसे कि सेडिमेंट्री रॉक्स हैं, इग्नियस रॉक्स हैं और मेटामॉर्फिक रॉक्स हैं। वहां पर हमने जाना था कि इग्नियस रॉक्स वो होते हैं जो वॉल्केनिक एक्टिविटी से रिलेटेड है, ठीक है, यानी कि जो वॉल्केनो से जो लावा निकलता है उसके थ्रू जो रॉक्स बनते हैं, चाहे वो इंट्रूसिव फॉर्म में बने चाहे एक्सट्रूसिव फॉर्म में बने, वहां से जो रॉक्स बनते हैं वो होते हैं इग्नियस रॉक्स, ठीक। इसके बाद हमने सेडिमेंट्री रॉक्स के बारे में पढ़ा था कि जो लेयर के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, जो सेडिमेंट्स के एक्यूमुलेशन से होते हैं और लेयर्स के फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं, they are known as sedimentary rocks. और उसके बाद हमने ये जाना था कि ये दोनों ही टाइप के जो रॉक्स हैं वो मेटामॉर्फिक रॉक बन सकते हैं अगर उनमें प्रेशर वगैरह पड़ता है, हीट वगैरह पड़ती है तो, ठीक है, जिस प्रोसेस को मैंने आपको नाम बताया था मेटामॉर्फिज्म, ठीक। तो इसी में आगे बढ़ेंगे। अब हम लोग जो है कुछ और लैंडफॉर्म्स के बारे में पढ़ेंगे और स्पेसिफिकली इस चैप्टर में कवर किया गया है mountains, प्लेट्यूज एंड प्लेन्स, ठीक है। तो आज जो है हम mountains के बारे में पढ़ेंगे और अगले लेक्चर में हम लोग types of plateaus and types of plains के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करेंगे आज का लेक्चर। उससे पहले आप सभी लोगों से एक बार मैं फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जो लोग इस कोर्स को फॉलो कर रहे हैं, इन वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये चीज़ें पहुंच सकें, ठीक है ना, ताकि लोगों को पता लग सके कि इस तरीके का कोई कोर्स और कोई वीडियो सीरीज वगैरह यहाँ पर जो इस प्लेटफॉर्म पर चल रही है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके, ठीक है। और बाकी जो लोग चैनल पर नए हैं, अगर उनको भी कंटेंट पसंद आ रहा है, अगर लग रहा है कि कंटेंट हेल्पफुल है, तो उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग भी प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करें सो that की वीडियोस के नोटिफिकेशंस वगैरह आप लोगों से बिल्कुल मिस ना हो, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, चलते हैं अपनी बुक की तरफ। देखिए, पहले जो हमने रॉक्स टाइप्स पढ़े हैं, यानी कि जो हमने तीन टाइप के रॉक पढ़े हैं, सेडिमेंट्री, इग्नियस, मेटामॉर्फिक, उनका हम थोड़ा सा लैंडस्केप पर क्या इन्फ्लुएंस है, क्या प्रभाव है, ये जान लेते हैं, ठीक है। एक पैराग्राफ में छोटा सा ये चीज़ दी गई है, उसके बाद फिर हम लैंडफॉर्म्स के बारे में बात करेंगे, ठीक है। देखिए, the appearance and characteristic features of landforms are greatly influenced by the underlying rock type, ठीक है। यानी कि जो भी लैंडफॉर्म है, यानी कि किसी भी तरीके का कोई लैंडफॉर्म है, चाहे उसका अपीयरेंस है या उसका जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, वो किस बात पर निर्भर करता है, वो इस बात पर निर्भर करता है या डिपेंड करता है कि उसके नीचे किस तरीके के रॉक लाई करते हैं, ठीक है। अंडरलाइंग रॉक्स, यानी कि उसके सरफेस के नीचे किस तरीके के रॉक्स हैं। Softer rocks like clay and shale are worn down much faster than harder rocks like granite, ठीक है। अगर मान लीजिए कहीं पर सॉफ्ट रॉक्स हैं, ठीक है, जैसे कि क्ले रॉक्स हैं या शेल के रॉक्स हैं, तो वो वॉर्न डाउन जो है, वॉर्न आउट जल्दी हो जाएंगे, ठीक है, यानी कि उनका आप कह सकते हैं कि डिन्यूडेशन या डिग्रेडेशन जो है वो जल्दी हो जाएगा। और जो हार्डर रॉक्स हैं जैसे कि ग्रेनाइट वगैरह, they are worn down less easily, ठीक है, वो थोड़ा सा टाइम के बाद उसमें जो है वो डिन्यूडेशन होगा।
Within West Malaysia the resistant granites form the high ground of the main range and the eastern range where several peaks rise to over 2000 feet. ठीक है, तो यहाँ पर आप एक चीज का ध्यान रखिएगा, जहाँ पर भी आपके रॉक्स जो है वो आपके रेजिस्टेंट रॉक्स होंगे, जैसे ग्रेनाइट वगैरह जहाँ पर भी पाया जाएगा, वहाँ के जो पीक्स वगैरह होंगे, ठीक है, जो माउंटेन रेंजेस होंगी, जो पीक्स वगैरह होंगे वो ज्यादा हाई होंगे, ठीक, वो अभी भी हाई होंगे। क्यों हाई होंगे? क्योंकि वहाँ पर क्या है कि उनका डिग्रेडेशन या डिन्यूडेशन वगैरह जो है वो कम होगा, ठीक है ना। तो the land, वही एग्जांपल यहाँ पर दिया गया है जो वेस्टर्न मलेशिया में बात की गई है, मेन रेंज और ईस्टर्न रेंज, वहाँ पर पीक बताया गया है 2000 फीट से ऊपर, ठीक। The landscape is one of the smooth slopes and rounded hill tops. The highest peak is in West Malaysia is that Gunung Tahan, 7186 feet, is composed of even more resistant quartzite. देखिए आप समझ सकते हैं कि ये जो थे ग्रेनाइट से बने हुए हैं तो 2000 फीट इनकी ऊंचाई है। जो और ज्यादा रेजिस्टेंट रॉक से बने हैं क्वार्ट्जाइट से, उनकी हाइट और ज्यादा है, यानी कि जितने ज्यादा रेजिस्टेंट मटेरियल के रॉक्स होंगे वो उतने ज्यादा उनकी हाइट ज्यादा होगी, ठीक है। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि उनमें जो डिन्यूडेशन वगैरह है वो कम होगा, ठीक। इसके बाद अगर हम बात करें shales, schist, sandstones being less resistant, ये रेजिस्टेंट कम है तो इनसे क्या होगा कि they form much lower and rounded hills, तो इनके जो हिल्स है वो कैसे होंगे, छोटे होंगे, ठीक। Recent river sediments form flat plains, और बाकी जो फिर रिवर से जो सेडिमेंट्स वगैरह आ रहे हैं वो क्या बनाएँगे, फ्लैट प्लेन्स, ठीक। The limestones resistant because of their permeability form prominent steep sided hills such as those near Ipoh and Perlis, ठीक है। ईपो और पेरलिस जो है वो भी आपके मलेशिया में ही जगह है, तो वहाँ पर ये लिखा गया है कि जो लाइमस्टोन से बने हुए हिल्स हैं, ठीक है, वो क्या है, वो अपने परमेबिलिटी की वजह से क्या है, रेजिस्टेंट है, they are resistant because of their permeability, और वो क्या बनाते हैं, स्टीप साइडेड हिल्स, यानी कि जो उनकी हिल्स की जो साइड है वो खड़ी चट्टाने हैं, ठीक है, स्टीप साइडेड है, ठीक है। और कहाँ पर पाए जाते हैं, near Ipoh and Perlis in Malaysia only, ठीक है। ध्यान रखिएगा ये जो दोनों जगह दी गई है, Ipoh and Perlis, they are in Malaysia only, ठीक है। चलिए इसके बाद earth movements and the major landforms के बारे में बात कर लेते हैं। The face of the earth is constantly being reshaped by the agents of denudation. और कौन कौन से वो एजेंट्स हैं? रनिंग वाटर है आपका, रेन है यानी कि बारिश है, frost, sun, wind, glaciers and waves, so that our present landforms are very varied and diverse. तो जो हमारे आज के प्रेजेंट लैंडफॉर्म्स हैं वो काफी ज्यादा क्या है, वेरिड है और डाइवर्स है। But these agents only modify the pattern of mountains, plateaus and plains which have been modelled by movements of the earth's crust. ठीक है, सबसे पहले तो मैं आपका ध्यान एक वर्ड की तरफ दिलाना चाहूँगा, that is this. ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे कि लास्ट में एक्स लिखा हुआ है, एस नहीं है, but it is again a plural form of plateau only. ठीक है, जो प्लेट्यू वर्ड है उसका जो प्लूरल है उसमें आप एक्स भी लिख सकते हैं, एस भी लिख सकते हैं, सेम चीज है। ठीक, तो यहाँ पर क्या लिखा गया है कि जो डिन्यूडेशन एजेंट्स हैं ये क्या करते हैं, they only modify the pattern of the mountains, plateaus and plains. ये mountains है, चाहे प्लेट्यूज है, चाहे प्लेन्स है, इनका क्या करते हैं, पैटर्न को ये चेंज करते हैं, मॉडिफाई करते हैं, ठीक है। और ये बने किसकी वजह से है, जो earth crust की मूवमेंट है उसकी वजह से, which have been modelled by the movements of the earth crust, यानी कि earth crust की जो मूवमेंट की वजह से ये आपके चाहे प्लेन्स है, चाहे mountains है, चाहे प्लेट्यूज है, ये बने हैं। तो जो ये डिन्यूडेशन एजेंट्स है ये उनको क्या करते हैं, मॉडिफाई करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि अगर कोई बड़ा पहाड़ है, यानी कि कोई माउंटेन जिसकी स्लोप मतलब जिसका हाइट ज्यादा है, वो डिन्यूडेशन एजेंट होने की वजह से क्या होगा कि उसकी हाइट क्या हो जाएगी, धीमे धीमे कम हो जाएगी। तो यानी कि बात यह है कि ये डिन्यूडेटिंग एजेंट जो है, जितने भी डिन्यूडेशन एजेंट्स यहाँ पर बताए गए हैं, चाहे आपको रनिंग वाटर है, रेन है, फ्रॉस्ट है, सन है, विंड है, ग्लेशियर है, चाहे कुछ भी है, ये कोई भी जो है वो earth crust से, वो बेसिकली क्या है कि इस तरीके के जो mountains, प्लेट्यूज, प्लेन्स है उनको बना नहीं रहे हैं, ध्यान आपने ये रखना है। वो सिर्फ उनको क्या कर रहे हैं, उनके पैटर्न को मॉडिफाई कर रहे हैं, ठीक। ये बात यहां पर आपको ध्यान रखनी है, ठीक। चलिए इसके बाद आगे देखिए, since the dawn of the geological time, यानी कि जब से जियोलॉजिकल टाइम स्टार्ट हुआ है, no less than 9 orogenic और mountain building movements have taken place, folding and fracturing the earth's crust, ठीक। Orogenic is a mountain building process, ठीक है। ओरोजेनिक, एपीरियोजेनिक दो तरीके की प्रोसेस होती है। तो orogenic is a mountain building process. तो ये बोला जा रहा है कि जब से जियोलॉजिकल टाइम स्टार्ट हुआ है तब से कम से कम 9 ओरोजेनिक इस तरीके के मूवमेंट्स वगैरह जो है वो हो चुके हैं, ठीक है। और उससे क्या हुआ है कि earth की जो crust है उसमें फोल्डिंग भी हुई है और फ्रैक्चरिंग भी हुई है, ठीक है। फोल्डिंग का मतलब है फोल्ड होना, फ्रैक्चरिंग का मतलब होता है टूटना। अभी मैं इसको समझाऊंगा किस तरीके से। इसी में हम तरीके के दो तरीके के mountains देखेंगे, fold mountains and the fractured mountains, या फिर fault mountains जिनको बोला जाता है, ठीक है। वो भी आगे देखते हैं हम। तो some of them occurred in the pre Cambrian time between 600 to 3500 million years ago, ठीक। The three more recent orogenies are the Caledonian, the Hercynian and the Alpine, ठीक। तो ये तो सबसे पहले की बताई गई है प्री कैम्ब्रियन टाइम की। उसके बाद की जो तीन अभी रिसेंट बताई गई है, that is Caledonian, Hercynian and Alpine. The Caledonian जो है वो भी मतलब आज से तो खैर काफी पहले थी, about 320 million years ago, raised the mountains of Scandinavia and the Scotland and is represented in North America, ठीक है। जो स्कैंडिनेविया का रीजन है, स्कॉटलैंड का रीजन है, वहां के mountains जो बने हैं वो सेलेडोनियन पीरियड के हैं, ठीक। These ancient mountains have been worn down and no longer exhibit the striking form that they must once have had, ठीक है। तो यही बात है कि इतने पुराने जो mountains वगैरह थे उनमें क्या हुआ है कि जो डिन्यूडेशन एजेंट्स हैं उनकी वजह से उनकी जो हाइट है वो कम हो गई है, उनका जो वॉर्न डाउन हुआ है, जो वॉर्न आउट वगैरह हुए हैं वो उसकी वजह से उनकी हाइट कम हो गई है। और जिस तरीके का स्ट्राइकिंग फॉर्म या फीचर ये पहले जमाने में दिखाया करते होंगे जिस समय इनकी ये नए नए बने थे, आज से 320 मिलियन साल पहले की बात हो रही है, समझ सकते हैं कितनी पुरानी बात है, ठीक है। तो आज की डेट में क्या है कि इनके जो स्ट्राइकिंग फीचर थे वो उस तरीके के नहीं रहे, ठीक है। इसके लेटर पीरियड में अगर हम बात करें, during the Hercynian the earth movements around 240 million years ago, आज से 240 मिलियन ईयर्स अगो यानी कि सेलेडोनियन के बाद, यहां पर कौन सी माउंटेन रेंजेस बनी है? देखिए, the Ural mountains, the Pennines, the Welsh Highlands in the Britain, the Harz mountains in Germany, the Appalachians in American, as well as the high plateaus of Siberia and China. तो these mountains have also been reduced in size by the various sculpturing forces. Sculpturing forces का मतलब वही है द डिन्यूडेशन एजेंट्स। तो वही बात है कि जैसे जैसे mountains, मतलब आप समझ सकते हैं, यहां से आप एक चीज को समझिएगा कि जो mountains हैं वो एक बार अगर बन गए तो ऐसा नहीं है कि वो हमेशा के लिए हो गए, ठीक है ना। मतलब वो हमारे, अगर हम अपने टाइम रिस्पेक्ट में बात करें, क्योंकि देखिए एक ह्यूमन बीइंग कितना जी सकता है, मतलब एक नॉर्मल लाइफ कितनी है, 70 साल, 80 साल, 90 साल, 100 साल, ज्यादा से ज्यादा 120 साल, ठीक है। लेकिन यहां पर बात हो रही है मिलियंस ऑफ ईयर्स में। तो अगर हम अपने रिस्पेक्ट में बात करें तो हमें लगेगा कि ये पहाड़ आज भी यही है, ये जब हम बचपन में थे तब भी ऐसा ही था, आज भी ऐसा ही है, तो वो हमारे रिस्पेक्ट में उसका फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन मिलियंस ऑफ ईयर्स की अगर हम बात करें, अगर हम जियोलॉजिकल टाइम को लेकर चलें, तो ऐसा है कि ये मिलियंस ऑफ ईयर्स में चीजें जो है वो बनती बिगड़ती रहती है। मतलब जो पहले बने हैं वो धीमे धीमे वॉर्न डाउन हुए, फिर उसके बाद उनकी हाइट वगैरह कम हुई, फिर उसके बाद कुछ और मूवमेंट्स हुए, कुछ और ओरोजेनिक मूवमेंट्स हुए, यानी कि earth जो माउंटेन बिल्डिंग मूवमेंट्स है वो हुए, उससे फिर कुछ और mountains बने हैं। तो धीमे धीमे उनका जो अपने आप में उनकी जो लाइफ है, या आप कह सकते हैं उनकी जो पूरी साइकिल चल रही है, उसमें चेंज आ रहा है, ठीक है। Mountains एक बार बन गए तो उनकी हाइट वगैरह जो है हमेशा के लिए सेम नहीं रहेगी, ये आपको बहुत अच्छे से समझना है, ठीक है। यहां पर अब क्या लिखा गया है कि we are now living in an era very close to the last of the major orogenic movements of the earth. जो अल्पाइन मूवमेंट है, जो अल्पाइन एरा है उसके अराउंड, ठीक है, लेकिन वो भी 30 मिलियन साल पहले स्टार्ट हुआ है। तो young fold mountain ranges were buckled up and overthrust on a gigantic scale. तो being the most recently formed of these ranges such as the Alps, the Himalayas, the Andes and the Rockies. तो आप ये देख सकते हैं कि ये जितने भी हैं इनमें से हमारे देश का भी एक है नाम, ठीक है, दैट इज द हिमालयाज। इसीलिए बोला जाता है कि Himalayas are young fold mountains. Himalayas जो है वो यंग fold mountains है। हालांकि 30 मिलियन साल पहले जो अल्पाइन, अ, पीरियड हुआ था उस समय का ये बना हुआ है, लेकिन फिर भी ये यंग फोल्ड है क्योंकि ये रिसेंट है, द मोस्ट रिसेंट यही है। इसके बाद अभी ऐसी कोई ओरोजेनिक मूवमेंट वो है नहीं हुई है, ठीक है। These are the loftiest and the most imposing, their peaks are sometimes several miles high. इनके जो पीक्स वगैरह हैं वो हम देखते हैं काफी ऊंचे ऊंचे हैं। But the time will come when these lofty ranges will be lowered like those that existed before them. From the eroded materials, new rocks will be formed, later to be uplifted to form the next generation of mountains. तो यही बोला गया है कि आज की डेट में जो हम हिमालयाज, एल्प्स और ये सारे एंडीज, रॉकीज को देखते हैं कि इतने ऊंचे ऊंचे पहाड़ियां हैं, लेकिन धीमे धीमे क्या है कि एक समय आएगा जब ये भी वॉर्न डाउन होंगे, यानी कि इनकी भी जो हाइट वगैरह है वो कम होंगी, और उससे क्या है कि नए रॉक्स बनेंगे, और उसके बाद फिर कुछ और ओरोजेनिक मूवमेंट्स वगैरह होंगे जिससे नेक्स्ट जनरेशन के माउंटेन जो है वो फिर से बनेंगे, ठीक है। तो ये प्रोसेस जो है चलती रहती है, इसमें अलग-अलग जियोलॉजिकल टाइम्स में चीज़ें होती रहती है। लेकिन ये मैं फिर से कहूँगा कि ह्यूमन बींग्स की जो एक लाइफ टाइम होता है, एक लाइफ स्पैन होता है, उसके रिस्पेक्ट में हम इसको नहीं देख सकते, क्योंकि इंसान वही कि 100 साल 120 साल ज़्यादा से ज़्यादा जिएगा, 120 बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ मैं, ठीक है ना, 80 90 100 साल, तो उसके मुकाबले ये मिलियंस ऑफ ईयर्स में हो रहा है, ठीक है। तो इसलिए हमारे रिस्पेक्ट में हम कहेंगे कि मतलब हमें नहीं पता लगेगा, लेकिन मिलियंस ऑफ ईयर्स में जो चीज़ है, यानी कि अगर हम जियोलॉजिक टाइम की बात करें तो वहां पर ये चेंजेस जो है वो हो रहे हैं और काफी सिग्निफिकेंट चेंजेस हैं, ठीक। चलिए इसके बाद types of mountains की बात करेंगे। तो mountains make up the large proportion of the earth surface. Based on their mode of formation four main types of mountains can be distinguished. चार मेन टाइप्स के माउंटेन बताए गए हैं। पहला है Fold Mountains. देखिए क्या होता है, these mountains are by far the most wide spread and also the most important. सबसे ज्यादा टाइप के माउंटेन जो पाए जाते हैं पूरे के पूरे विश्व में वो Fold Mountains ही हैं, ठीक है। They are caused by large scale earth movements when stresses are set up in the earth crust. अब स्ट्रेसेस किस तरीके से पैदा होंगे देखिए, the stresses may be due to the increased load of the overlying rocks, यानी कि जो earth crust के ऊपर जो ओवरलाइंग रॉक्स है अगर उनकी वजह से स्ट्रेस पड़ता है तो। Flow movements in the mantle, जो मेंटल है उसमें अगर फ्लो मूवमेंट हो रहे हैं उसकी वजह से। Magmatic intrusions into the earth, जो मैग्मेटिक है, जो अंदर, जो अंदर के सरफेस में जो मैग्मा है उसकी वजह से कुछ अगर जो आपके ये स्ट्रेसेस पैदा हो रहे हैं वो, और दी एक्सपेंशन और contraction of some part of the earth, और earth में अगर कहीं पर कुछ पार्ट में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, कुछ पार्ट में एक्सपेंशन हो रहा है, तो उसकी वजह से भी स्ट्रेसेस पैदा हो सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर आपको ये चार जो स्ट्रेसेस दे रखे हैं ये नोट डाउन करने हैं, ठीक है, कि किस किस तरीके से जो है वो Earth Movements में स्ट्रेसेस पैदा होते हैं, ठीक है। पहला तो ये है कि ओवरलाइंग रॉक्स की वजह से अगर लोड बढ़ता है तब, अगर मेंटल में फ्लो मूवमेंट हो रहा है तब, magmatic intrusions into the crust हो रहा है तब, और अगर सरफेस में यानी कि कुछ पार्ट्स ऑफ द earth में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है और कुछ पार्ट में क्या हो रहा है, एक्सपेंशन हो रहा है तब, ठीक। तो when such stresses are initiated the rocks are subjected to compressive forces that produce wrinkling और folding along the lines of weakness, ठीक है। तो as illustrated in figure 18.1 and A and B, ये नीचे दिया हुआ है, folding effectively shortens the earth crust creating from the original level surface a series of waves, ठीक है। यहां पर देख सकते हैं आप, ये जो है ए फिगर में आपको ओरिजिनल दिखाया हुआ है। अब यहां पर देखिए कंप्रेशन हो रहा है, यानी कि इसमें यहां की तरफ से फोर्स लगेगा, इसमें यहां की तरफ से फोर्स लगेगा, तो ये इस तरीके से उठ जाएगा, आप समझ सकते हैं। और ये जो नीचे का लेंथ है, ठीक है, ये जो वाली लेंथ है ये कंपेयर टू दिस लेंथ छोटी होगी, ठीक है। अगर मैं मान लीजिए इसको मैं बोलता हूं एक्स और इस लेंथ को मैं बोलता हूं वाई, तो मैं बोल रहा हूं कि y will be shorter than x, ठीक है। ये ऑब्वियसली बात है, कंप्रेस हो रहा है तो आप समझ सकते हैं कि छोटा हो जाएगा। और इस तरीके से जो वेव फॉर्म बनेगा, यहां पर आप देख सकते हैं वेव फॉर्म बन रहा है, और ये वेव फॉर्म में जो ये ऊपर का पोर्शन है, यानी कि जो ये हाई वाला पोर्शन है, यानी कि अगर किसी को वेव के बारे में पता है तो आपको पता होगा इसको बोला जाता है ट्रफ, ठीक है, this is known as anticline. और जो ये नीचे का पोर्शन बन रहा है इस तरीके से, जो इसको बेसिकली हम लोग, सॉरी, ये ऊपर का जो पोर्शन है that is crust, ठीक है, इसको बोला जाता है crust.
और जो नीचे का पोर्शन है, ये वाला जो पोर्शन है इसको बोला जाता है trough, that is your syncline, ठीक है। तो the upfolded waves are called anticlines and the troughs और downfolds are called synclines, ठीक। ध्यान रखिएगा जो ऊपर का पोर्शन है इसको crust, क्रेस्ट भी बोला जाता है और जो नीचे का पोर्शन है इसको बोला जाता है कभी-कभी वेव के फॉर्म में ट्रफ, ठीक है ना। तो वेव के फॉर्म में अगर हम बात करें तो जो ट्रफ वाला पोर्शन that is syncline और that is anticline. तो कभी-कभी आप लोगों ने एनसीईआरटी में एक वर्ड बड़ा कॉमन पढ़ा होगा, that is known as geosyncline, ठीक है, जियो syncline. तो जियो syncline is nothing, यही चीज है वो। syncline आप समझ गए क्या है और जियो का मतलब क्या है, geo is related to earth. तो जो earth के इस तरीके का मूवमेंट है, मतलब इस तरीके का जो मूवमेंट हो रहा है जिसकी वजह से जो आपका ये सरफेस का पोर्शन है, ठीक है, ये ऐसा हो जाता है कि वेव फॉर्म में, जिसमें एक ऊपर का पोर्शन बन रहा है, एक नीचे का पोर्शन बन रहा है। तो जो ये इस तरीके का डाउनफोल्ड है, downfolds are known as synclines और you can say the upfolds are known as anticlines. बस यही सिंपल सी चीज है। जियो syncline वर्ड सुनने में लगता है कि पता नहीं क्या है, लेकिन इतना टफ कुछ नहीं है, ठीक है ना। इसके बाद the formations of up and down folds closely resembles that of the wrinkles of a table cloth when it is pushed from either one or both end of the both, both sides of the table. तो इसको आप घर में भी चाहें तो करके देख सकते हैं, आपको टेबल क्लॉथ की जरूरत भी नहीं है, आपके पास अगर कोई छोटा सा कपड़ा भी है उसको आप किसी एक प्लेन सरफेस पे फैलाइएगा, टेबल वगैरह पे, ठीक है। मान लीजिए कोई छोटा सा रुमाल सा है उसको भी आप फैला सकते हैं। उसको आप फैलाने के बाद, मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ कि जैसे मान लीजिए आपके पास घर में कोई ऐसे टेबल है, छोटी सी भी अगर होगी तो भी चलेगी, इसके ऊपर आपने इस तरीके से कोई मान लीजिए रुमाल रखा प्लेन करके और इसके बाद इसमें आप दोनों तरफ से इस तरीके से इसको फोर्स दे रहे हैं, ठीक है, दोनों तरफ से आप दोनों हाथ से इसको जो है फोर्स देंगे तो आप देखेंगे कि बीच में क्या होगा कि ये अगर मैं इसका साइड व्यू आपको दिखाऊं, ये तो मैं टॉप व्यू दिखा रहा हूँ, साइड व्यू में आपको दिखाऊंगा तो ये रुमाल जो है कुछ इस तरीके का हो जाएगा, ठीक है। आप खुद इसको करके देखिएगा एक्सपेरिमेंट, आपको पता लग जाएगा ये चीज, ठीक है। तो इस तरीके का हो जाएगा, तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि this becomes your anticline, और नीचे के पोर्शन में जो यहाँ पर इस तरीके से ये डाउन आएगा, this will be your syncline, ठीक है। इसको आप खुद करके देख सकते हैं, पता लग जाएगा आपको चीजें। तो in the great fold mountains of the world such as the Himalayas, Rockies, Andes, and Alps, due to the complexity of the compressional forces, the folds developed much more complicated forms, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज जो आपको नोट करने वाली है वो ये है कि हिमालयाज के बारे में बात की गई है। तो यहाँ पर आप लोगों ने ये चीज बहुत बार पढ़ी होगी, सुनी होगी कि Himalayas are the young fold mountains. तो उनका मतलब क्या है वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है, कि यंग क्यों है ये भी आपको पता है, क्योंकि वो अभी जो रिसेंट पीरियड हुआ है एल्पाइन एरा उसमें बने हैं और fold mountains है, ठीक है। fold mountains किस तरीके से बनते हैं वो भी मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया, ठीक है। अब इसी के देखिए जो ये प्रोसेसेस हैं इसमें लिखा गया है कि थोड़ा सा जो कंप्रेशनल प्रोसेस है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स भी हो जाती है कभी कभी। ये तो मतलब बहुत सिंपल था जो anticline और syncline बन रहा है, ठीक है। इसके बाद कभी कभी जब कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होती है तो थोड़ा सा और ज्यादा इनमें कुछ फॉर्म्स बनते हैं। देखिए जैसे कि क्या है कि when the crest of the fold is pushed too far, when the crest of crest का मतलब ध्यान रखिएगा टॉप वाला जो है, अगर वो ज्यादा ही दूर तक पुश कर दी जाती है तो वहां पर क्या बनता है, एन overfold is formed. यहां पर आप देख सकते हैं, देखिए ये सिंपल आपका syncline है, this one, ये आपका सिंपल क्या है, anticline. इसके बाद अगर ये ज्यादा मूव करता है इधर की तरफ को तो आप देख सकते हैं क्या बन गया है, overfold, ठीक।
If it is pushed still further it becomes a recumbent fold, यानी कि और ज्यादा अगर शिफ्ट कर रहा है तो बन जाएगा recumbent fold. यहां पर आप फिगर में सारी चीजें देख सकते हैं, बड़े आसानी से आपको समझ में आ जाएंगी, ठीक है। और कुछ एक्सट्रीम केसेस में ऐसा भी होता है कि fracture may occur in the crust so that the upper part of the recumbent fold slides forward over the lower part along the thrust plane. जो ये थ्रस्ट प्लेन है, अगर मैं इसको आपको यहां पर दिखाऊं, ये वाला जो थ्रस्ट प्लेन की लाइन है, यहां पर क्या हो रहा है कि कभी-कभी इस तरीके के मूवमेंट की वजह से जो ये ऊपर का पोर्शन है, जो recumbent fold का ये ऊपर का पोर्शन है, ये वाला आप मान सकते हैं, ये टूट जाएगा, ठीक है, दिस बिकम्स फ्रैक्चर। और ये इसके ऊपर जो है, जो नीचे की आपकी लाइन है, ठीक है, यानी कि जो आपका थ्रस्ट प्लेन था उसके अलोंग क्या हो रहा है कि ये उसके ऊपर आ गया है, जो recumbent fold का जो अपर पोर्शन है वो वाला, ठीक है। तो उससे क्या बन जाएगा, दैट जो ओवर थ्रस्ट फोल्ड है वो बनेगा, और जो ये ओवर राइडिंग पोर्शन है इसको बोला जाएगा नेप, ठीक है, इसको बोला जाएगा नेप, ये ध्यान रखिएगा। तो यहां पर आप समझ सकते हैं कि syncline और anticline बहुत सिंपल है, जैसे जैसे उसमें मूवमेंट बढ़ रहा है, ठीक है, anticline के पोर्शन में जो क्रेस्ट का पोर्शन है वो ज्यादा मूवमेंट कर रहा है, तो उसमें पहले बनेगा overfold, फिर बनेगा recumbent fold, और फोल्ड फिर बनेगा ओवर थ्रस्ट फोल्ड। और ओवर थ्रस्ट फोल्ड में जो ऊपर का पोर्शन है, जो नीचे के सरफेस के ऊपर, जो ये नीचे का पोर्शन है इसके ऊपर जो रेस्ट कर रहा है ये upper portion, that is known as a nappe. और ये नैप का जो चीज बनती है ये किसके केस में बनती है, ध्यान रखिएगा, ओवर थ्रस्ट फोल्ड के केस में, ठीक है ना। आगे देखिए क्या लिखा गया है कि since the rock strata have been elevated to great heights, sometimes measurable in miles, fold mountains may be called as mountains of elevation. कभी-कभी इनको mountains ऑफ एलिवेशन भी बोल दिया जाता है। The fold mountains are closely associated with volcanic activity. They contain many active volcanoes, especially in the circum Pacific fold mountain system. कभी-कभी ऐसा भी होता है कि वहां पर वॉल्केनिक एक्टिविटीज भी होती है इस तरीके के mountains में। स्पेसिफिकली बात की जा रही है सरकम पैसिफिक। सरकम पैसिफिक मतलब जो पैसिफिक हमारा ओशन है, ठीक है, उसके चारों तरफ के जितने भी mountains है वहां पर, वहां पर आपको पता भी होगा, उसीलिए उसको रीजन को जो है वो पैसिफिक रिंग ऑफ फायर भी बोला जाता है, ठीक है, पैसिफिक रिंग ऑफ फायर वो इसी का रीजन है कि वहां पर जो है वॉल्केनिक एक्टिविटीज काफी ज्यादा होती है, ठीक। They also contain rich mineral resources जैसे कि tin, copper, gold and petroleum, ये भी जो है इन तरीके के mountains में पाया जाता है, ठीक है। चलिए इसके बाद जो दूसरा टाइप का माउंटेन है वो देखते हैं, that is your block mountain. Block mountain में क्या है देखिए कि when the earth crust bends folding occurs, ये हमने पढ़ा कि जब earth crust बेंड करती है तो क्या बन रहा था, fold. But when it cracks, जब क्रैक होता है तो बनती है faulting, then faulting takes place, ठीक है। Faulting may be caused by tension और कंप्रेशन, ठीक है, दोनों तरीके से फॉल्टिंग हो सकती है। तो फोर्सेस विच लेंथन और shorten the earth crust causing a section of it to subside और to rise above the surrounding level, ठीक है। यानी कि टेंशन अगर होगा तो क्या होगा, टेंशन का मतलब है किसी भी चीज को हम खींच रहे हैं, सपोज करिए ये कोई चीज है, इसको हम इधर को खींच रहे हैं, एक तरफ से इधर को खींच रहे हैं, तो दिस इज टेंशन। तो टेंशन होने की वजह से क्या होगा कि ये जो ओरिजिनल पीस था इसकी लेंथ बढ़ जाएगी, ठीक। सिमिलरली अगर हम लोगों ने बात करी ये कोई ओरिजिनल पीस है, इसको अगर हम इधर से और इधर की तरफ से अगर दबा रहे हैं तो दिस इज कंप्रेशन, और कंप्रेशन की वजह से क्या है कि इसकी लेंथ क्या हो जाएगी, छोटी हो जाएगी, ठीक है।
अगर हम किसी चीज को खींच रहे हैं तो टेंशन की वजह से क्या है कि ये जो बीच का पोर्शन है ये सबसाइड कर सकता है, दिस मे गो डाउन, ठीक है। और कंप्रेशन की वजह से जैसे मैंने आपको बताया था फोल्डिंग के केस में दिस पोर्शन में राइज, ठीक है, यही चीज यहां पर पूरी की पूरी लिखी गई, ठीक। तो इसकी वजह से क्या है कि अगर हमारे जो होस्ट और Block Mountains बनते हैं या फिर graben और rift valleys बनती है, ठीक है, ये चीज हम समझेंगे कि जो हमारे graben और rift valley और ये जो होस्ट एंड Block Mountains है किस तरीके से बनते हैं। यहां पर पहले आप ऊपर जाके देख सकते हैं, एक फिगर में आपको तीन टाइप के fault समझाए गए हैं, that is your normal fault, reverse fault and transcurrent fault, ठीक है। देखिए टेंशन की वजह से जो बन रहा है उसको ध्यान रखिएगा, that is a normal fault. जो कंप्रेशन की वजह से बन रहा है, fault का मतलब ध्यान रखना है कि टूटना है, फ्रैक्चर है, ठीक है। जो आपका इसकी वजह से बन रहा है, दिस इज योर, जो आपका कंप्रेशन की वजह से बन रहा है, this is your reverse fault, ठीक है। और यहां पर आप देख सकते हैं कि along the line of force जहां पर क्रैक हो रहा है, ये आपका along the line of force है, ठीक है, this is known as your transcurrent fault, ठीक है, transcurrent fault, ठीक। चलिए यहां पर मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, जिसने अगर ये चीज पढ़ी है, जिसको पहले से पता है, तो transcurrent fault का एक नाम और होता है, वो नाम आप मुझे बताइएगा क्या होता है, ठीक है। transcurrent fault मैंने आपको बता दिया कि जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है उसी डायरेक्शन में जो आपका ब्रेकेज हो रहा है या जो क्रैक आ रहा है, फ्रैक्चर आ रहा है, that is known as transcurrent fault, ठीक। यानी कि जो लाइन ऑफ फ्रैक्चर है वो और जो डायरेक्शन ऑफ अप्लाइड फोर्स है वो सेम है, that is known as transcurrent fault. यहां पर आप देख सकते हैं कि reverse fault और जो normal fault है उसमें अलग-अलग है। यहां पर आप देख सकते हैं कि जो लाइन ऑफ फोर्स का एक्शन है, ठीक है, यहां पर आप देखेंगे कि जो लाइन ऑफ फोर्स है वो ये है, ठीक, यानी कि इसमें क्या हो रहा है कि इस तरफ को ऐसे लग रहा है, इस तरफ को ऐसे लग रहा है, और जो fault है वो ये है, दिस इज योर fault, यानी कि ये परपेंडिकुलर है, कंप्रेशन की वजह से तो रिवर्स है। सिमिलरली यहां पर भी आप देखेंगे कि this is your fault line और टेंशन की वजह से जो लाइन ऑफ फोर्स है वो ये है, ठीक है, तो यहां पर भी ये परपेंडिकुलर है, लेकिन ये किस तरीके का है, टेंशन की वजह से है तो this is your normal, compression की वजह से है तो दिस इज योर रिवर्स, और दोनों का अगर डायरेक्शन सेम है, क्योंकि ये fault है और ये आपका लाइन ऑफ एक्शन है, तो दोनों का डायरेक्शन आप देख सकते हैं सेम है, that is known as transcurrent fault. तो transcurrent fault का एक नाम मैं आप लोगों से और पूछ रहा हूं, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा जिसको पता है तो, ठीक है। चलिए फिलहाल यहां पर क्या लिखा गया अब हम और देखते हैं। यहां पर नीचे दो फिगर समझाई गई हैं और उनमें बहुत अच्छे से ये चीज समझाई गई है कि जो Block Mountains में हमारे जो ब्लॉक्स और Block Mountains या horsts बनते हैं या graben और rift valleys बनती हैं वो किस तरीके से बनती है, ठीक है। देखिए फिगर 21.21 ए जो है उसमें Earth Movements बताया गया है, they generate the tensional forces that tend to pull the crust apart and faults are developed. यानी कि किस तरीके का fault है ये, पहली बात तो समझ के चलना है आपको, these are your normal faults, ठीक। क्यों? क्योंकि ये टेंशन की वजह से बन रहा है, ठीक है, और टेंशन की वजह से बन रहा है तो मैंने आपको बताया कि ओरिजिनली क्या होगा कि जो लेंथ है वो बढ़ेगी, ठीक है ना, तो if the blocks enclosed by the faults remains as it is और राइजेस, ठीक, यानी कि मान लीजिए ये आपके फॉल्ट्स हैं, यहां पर देखिए दोनों डायग्राम्स को आप साथ में देखिए, तो यहां पर क्या है कि ये आपकी fault लाइन है, ठीक है, दिस, एक मिनट रुकिए, इसको थोड़ा इस कलर से बनाते हैं। देखिए सपोज कीजिए ये एक fault लाइन है, ये एक fault लाइन है और ये एक fault लाइन है, ठीक। अब यहां पर क्या हो रहा है, ध्यान रखना है टेंशन, यानी कि इस तरीके से इधर को मूवमेंट है, इस तरीके से इधर को मूवमेंट है, ठीक। तो यहां पर मान लीजिए अगर इनके बीच का जो पोर्शन है, यानी कि जो फॉल्ट्स के बीच का पोर्शन है, ठीक है, अगर वो वैसा ही रहता है या राइज कर जाता है, ठीक, and the land on either side subsides, या फिर उसके जो साइड की लैंड है, यानी कि जैसे मान लीजिए मैं बात कर रहा हूं एनक्लोज्ड, तो एनक्लोज्ड पोर्शन कौन सा हो गया, दिस इज योर एनक्लोज्ड, ठीक है, ई एन लिख देते हैं, दिस इज एनक्लोज्ड, और ये साइड वाला पोर्शन हो गया fault के, ठीक है, ये और ये वाला। तो क्या लिखा गया है कि अगर बीच का पोर्शन या तो वैसा ही रहता है या राइज कर जाता है, ठीक, या फिर जो साइड का पोर्शन है वो सबसाइड कर जाता है, यानी कि वो नीचे बैठ जाता है, तो उससे क्या बनेगा हमारा होर्स्ट और ब्लॉक माउंटेन, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। ये बीच का पोर्शन क्या हुआ है, या तो ये बीच का पोर्शन राइज करा है, ठीक, या फिर जो ये साइड के पोर्शन थे ये नीचे बैठ गए, ठीक है, ये क्या हो गए, सबसाइड कर गए, तो इसकी वजह से क्या बना है यहाँ पर होस्ट माउंटेन, और जो ये साइड के पोर्शन बने हैं they are your rift valleys. यही चीज यहां पर लिखी गई है, the faulted edges are very steep with scarp slopes and the summit is almost level, क्योंकि समिट देखिए जो इसका टॉप होगा वो तो लेवल ही होगा, क्योंकि वो ऐसा प्लेन था कभी, और जो टेंशन fault हुआ है उसकी वजह से ये इसका या तो ये खुद ऊपर उठा है या इसके जो साइड के रीजन थे वो नीचे बैठ गए, तो उस वजह से ये माउंटेन बना है। लेकिन ध्यान रखेंगे कि इसका जो टॉप है वो क्या रहेगा, टॉप विल बी फ्लैट, ठीक। एग्जाम्पल के तौर पर दिया गया है Hunsrück mountains, the Vosges, the Black Forest of the Rhineland, ठीक, समझ गए। इसी के बाद एक चीज और लिखी गई है कि tension may also cause the central portion to be let down between two adjacent fault blocks forming a graben और rift valley. ये चीज मैंने आपको समझा दी है, ठीक है। यही चीज यहां पर लिखी गई है कि मान लीजिए दो एडजेसेंट फॉल्ट्स हैं, जैसे कि एक fault ये है और एक fault ये है, इनके बीच का जो रीजन है ये नीचे बैठ गया, बात वही है, मतलब चीज सेम है, जो पार्ट ऊपर उठ रहा है that becomes the mountain, the block mountain, जो पार्ट नीचे बैठ गया है दैट बिकम्स योर, जो सबसाइड कर गया है वो rift valley बन गई है, ठीक है। वो एक ही चीज है जो मैंने आपको दोनों यहां पर समझा दी है, ठीक है ना। चलिए इसमें आगे देखिए क्या लिखा गया, एग्जाम्पल के तौर पर रिफ्ट वैलीज के नाम दिए गए हैं। The East African rift valley system is 3000 miles long, stretching from East Africa through the Red Sea to Syria, ठीक है। तो ये इसका एक एग्जाम्पल है, ठीक। इसके बाद दूसरा बताया गया है कंप्रेशनल फोर्सेस की वजह से किस तरीके से होता है, यानी कंप्रेशनल फोर्सेस की वजह से जो fault जनरेट होता है वहां पर। Compressional forces set up by earth movements may produce a thrust और reverse fault, ठीक, थ्रस्ट fault या reverse fault मैंने आपको बता दिया क्या चीज है। एंड शॉर्टन दी crust. अब कंप्रेशन की वजह से मैंने आपको बताया कि ओरिजिनल जो कोई भी कंपोनेंट है, किसी को भी आप दबा रहे हैं तो उसकी लेंथ क्या होगी, कम होगी, वो शॉर्टन हो जाएगा, ठीक। A block may be raised और lowered in relation to the surrounding areas, तो उससे क्या है कि जो ब्लॉक है या तो वो ऊपर उठ जाएगा या वो नीचे बैठ जाएगा, ठीक। तो figure 21 B illustrates a rift valley formed in this way. यहां पर आप जाके देख सकते हैं फिगर में, देखिए ये ओरिजिनल था, इस ओरिजिनल में क्या हो रहा है कि यहाँ से और यहाँ से कंप्रेशन हो रहा है, ठीक। तो ये जो बीच का पोर्शन है ये सपोज कर लीजिए ऐसे ही रहा है, और जो ये साइड का पोर्शन है ये ऊपर उठ गया है इधर से और इधर से, ठीक। तो यहाँ पर क्या हुआ है आप देख सकते हैं कि इस तरीके से ये बीच में तो वैली बन गई है और ये दो क्या बन गए हैं, mountains, ठीक है। और बाद में कुछ समय के बाद क्या हो सकता है कि ये जो mountains का जो इस तरीके का शार्प एज, पॉइंटेड एज थी, ये क्या हो गई है, ये डिन्यूड हो गई है, ये वॉर्न डाउन हो गई है। तो इस तरीके से फिर ये बाद में ऐसा बन जाएगा, ठीक है। इसको समझ गए आप किस तरीके से है। कंप्रेशन से क्या है बेसिकली कि ये जो बीच का पोर्शन है ये ऐसे ही है और साइड का पोर्शन जो fault, क्योंकि यहाँ पर अलोंग, ये अलोंग दी फॉल्ट्स है, these are the fault lines, ठीक है ना। तो अलोंग दी fault लाइंस क्या हो रहा है, जब ये कंप्रेशन हो रहा है तो ये पोर्शन ऊपर उठ जाएंगे और ये बीच का पोर्शन जो है वो वैसा ही रहेगा। तो बीच का पोर्शन वैसे ही रहेगा तो वहां पर क्या बन जाएगा, rift valley, और ये साइड के पोर्शन ऊपर की तरफ को मूव करेंगे तो यहाँ पर बन जाएंगे Block Mountains, ठीक। बनेंगे तो Block Mountains ही, ये ध्यान रखना है, लेकिन ये कंप्रेशनल फोर्सेस की वजह से बन रहे हैं तो ये reverse fault की वजह से बने हुए हैं, ये आपको समझना है, ठीक है। तो यहां पर यही दिया गया है कि in general large scale block mountains and rift valleys are due to tension rather than compression, यानी कि जो टेंशन की वजह से बनते हैं वो ज्यादा है, कंप्रेशन की वजह से बनने वाले कम है, ठीक। The faults may occur in series and be further complicated by tilting and other irregularities. Denudation through the ages modify faulted landforms. वही मैंने आपको बताया किस तरीके से वो वॉर्न डाउन हो गए, जो उनका शार्प पोर्शन है, जो शार्प एज्ड पोर्शन है वो क्या हो जाएगा, वो टूट सकता है, वो वॉर्न डाउन हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो तीसरे टाइप के यहाँ पर mountains दिए गए हैं, that is your volcanic mountains. Volcanic mountains word से ही आपको पता है वॉल्केनो से संबंधित है, ज्वालामुखी से। These are in fact volcanoes which are build up from materials ejected from the fissures in the earth crust. जो earth crust के अंदर जो फिशर्स होते हैं, यानी कि जहां पर से आपका वॉल्केनो डेवलप हो रहा है, ठीक है, तो वहां से इनका जो मटेरियल निकलता है ये उससे बनते हैं। The materials include molten lava, volcanic bombs, cinders, ashes, dust and liquid mud. तो they fall around the vent in successive layers, building up of characteristic volcanic cone. यानी कि यहां से ये बाहर निकलेंगे और इस तरीके से ये इस पूरे के पूरे रीजन में लेयर बाय लेयर के फॉर्म में जो है वो इकट्ठा होते चले जाएंगे। तो इससे क्या होगा कि जो ओरिजिनल हमारी लैंड थी, ओरिजिनल हमारी लैंड कहां पर थी, ये थी, ठीक है ना, ओरिजिनल ये थी। अब धीमे धीमे क्या हुआ है कि इसमें ये वॉल्केनो की वजह से ये जो यहाँ पर मटेरियल इकट्ठा होते चला गया है, तो ये एक माउंटेन तरीके का बन जाएगा। तो this is the volcanic mountain, ठीक। तो यही चीज यहाँ पर लिखी गई है कि volcanic mountains are often called as mountains of accumulation, क्योंकि इसमें क्या हो रहा है कि जो वॉल्केनिक मटेरियल आ रहा है वो इकट्ठा हो रहा है, ठीक है। They are common in the circum Pacific belt. वही बात है, सरकम पैसिफिक बेल्ट जो रिंग ऑफ फायर मैंने आपको बताया, क्योंकि वहां पर वॉल्केनिक इरप्शन जो है वो काफी ज्यादा है, वॉल्केनिक एक्टिविटी काफी ज्यादा है, तो इस तरीके के माउंटेन जो है वो वहां पर काफी ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक है। और कुछ कुछ इसमें जो है वॉल्केनिक पीक्स के नाम भी दिए गए हैं, that is your Mount Fuji in Japan, Mount Mayon in Philippines, Mount Merapi in Sumatra, Mount Agung in Bali, Mount Cotopaxi in Ecuador, ठीक है। बाकी इसके बारे में डिटेल जो है वो हम चैप्टर 3 में पढ़ेंगे, क्योंकि वहां पर हम लोगों ने अर्थक्वेक और वॉल्केनिज्म को बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ना है, ठीक है ना। इसके बाद जो चौथे टाइप के माउंटेन है that is your residual mountains, ठीक है। रेसिडुअल माउंटेन जो हमने बताया था चार टाइप के हैं, तो चौथा टाइप का रेसिडुअल है।
These are mountains evolved by denudation. ये mountains जो है वो डिन्यूडेशन से बने हैं। अब आप समझ सकते हैं कि mountains भी डिन्यूडेशन से बन सकते हैं। देखिए कैसे, where the general level of the land has been lowered by the agent of denudation, some very resistant areas may remain and these form residual mountains. ठीक है, residual mountains बनते हैं, जैसे कि माउंट, ये मैनोडनॉक नहीं है, ठीक है, ये मोनाडनॉक है, इसको मोनाडनॉक बोला जाता है, मोनाडनॉक, ठीक, Monadnock in USA. Residual mountains may also evolve from plateaus which have been dissected by rivers into the hills and valleys like the ones illustrated in figure 23. Here the ridges and peaks are all very similar in height. Examples of dissected plateaus where the downcutting streams have eroded the uplands into the mountains of denudation are the highlands of Scotland, Scandinavia and the Deccan Plateau. यहाँ पर आप इसको समझिए क्या चीज है कि ओरिजिनली तो हमारे पास ये लाइन थी, ठीक। अब इसके बाद क्या हुआ है कि जैसे ये वाला रीजन है या हमारा ये वाला रीजन है, जो रीजन नीचे बैठ गया है वहां पर आप मान सकते हैं कि लेस रेजिस्टेंट मटेरियल से वो बना होगा, ठीक है। तो उन जगहों का क्या हुआ है कि वहां का डिन्यूडेशन हो गया और बाकी जो ये रेजिस्टेंट पोर्शंस थे, जैसे कि रेजिस्टेंट पोर्शंस को मैं आपको इस कलर से दिखाता हूं, this is the resistant portion, ठीक, ये रेजिस्टेंट पोर्शन है तो ये आपके माउंटेन बन गए हैं और जो बीच, बीच का जो पोर्शन है इनके वो क्या हो गया है, वो डिन्यूड हो गया है, वो इरोड हो गया है, तो वहां पर से क्या बन गई है एक तरीके से वैली, ठीक है ना। यहाँ पर यही चीज लिखी गई है, देखिए कि down cutting of rivers, down cutting by rivers और ग्लेशियर्स, इनकी वजह से कटिंग हुई है। तो आप यहाँ पर एक चीज ये बड़ी अच्छी सी एक इंटरेस्टिंग आप लोगों को जानने को सीखने को मिली होगी कि डिन्यूडेशन से भी जो है वो mountains बन सकते हैं, ठीक है। mountains जो है वो सिर्फ और सिर्फ आ, मतलब क्या कह सकते हैं कि जो डिन्यूडेशन प्रोसेसेस है वो सिर्फ mountains की हाइट कम नहीं करती हैं, ठीक है, यानी कि वो mountains को नेगेटिव इफेक्ट ही नहीं देती हैं, बल्कि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि उनकी वजह से mountains बन जाते हैं। तो आपको अगर ये कभी सवाल पूछा जाए तो आप लोगों को बोलना है बिल्कुल ऐसा हो सकता है, और types of mountain का आप नाम बताएंगे, that is your residual mountains, ठीक है। Residual mountains जो है वो इस तरीके के ही mountains होते हैं कि जो एक फ्लैट प्लेट्यू वगैरह है, फ्लैट है, उसमें क्या है कि कुछ कुछ रीजन्स में जो हमारे डिन्यूडेशन एजेंट्स हैं, जैसे कि रिवर्स और ग्लेशियर्स की वजह से जो कटिंग हुई है, उससे जो मोर रेजिस्टेंट पार्ट है, जो मोर रेजिस्टेंट पार्ट है वो माउंटेन बन गया है, और जो हमारा लेस रेजिस्टेंट पार्ट है उनकी डाउन कटिंग हो गई है और वहां पर क्या बन गई, एक तरीके से वैली सी बन गई है, ठीक है। चलिए तो आज इसको इतना ही रखते हैं। Types of mountains को हम लोगों ने समझा है। अगले पार्ट में लेक्चर जो है कंप्लीट हो जाएगा, जिसमें हम लोग types of plateaus और टाइप्स ऑफ प्लेन्स के बारे में बात करेंगे, ठीक है। चलिए, तो अगर आप लोगों को ये लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज लाइक जरूर कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स अपने कलीग्स के साथ, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को पता लग सके किस तरीके के कोर्स वगैरह के बारे में। और बाकी अपने कमेंट्स वगैरह जो है वो जरूर करते रहें, ताकि हमें पता लगेगा कि आप लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं।
बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए हमारा Facebook page, Twitter page, Telegram channel का आप लोग यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप लोगों को अगर कोई और क्वेरीज, कोई डाउट्स है तो वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, ठीक है। कोई अगर आपको फीडबैक देना चाहे, जो आपको लगता है कि कोई स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट है, हम तो वो ज़रूर आपका फीडबैक जान के, फीडबैक सुन के हम लोग ज़रूर इंप्लीमेंट करेंगे, ठीक है। बाकी इसका जो पूरी की पूरी ये बुक चल रही है, इसका फुल कोर्स जो है वो नीचे उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से भी आप उस फुल कोर्स को चाहे तो एनरोल कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। उस कोर्स में आप लोगों को वीडियोस के साथ साथ नोट्स वगैरह जो है वो भी प्रोवाइड कराए जाएंगे, नोट्स और क्विजेज वगैरह। और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि कोर्स की जो वैलिडिटी है वो लाइफ टाइम है, यानी कि जब तक भी आप लोग तैयारी करना चाहें उसके तहत एक बार का आप लोग उस कोर्स को एनरोल करके उसमें वो चीज़ कर सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर आप लोगों को, को कोई और बात है, कोई आप और चीज़ हमसे शेयर करना चाहते हैं, कुछ भी पूछना चाहें, कुछ भी बताना चाहें, तो उसके लिए आप हमारी ईमेल आईडी जो है दैट इज़ ookul की हेल्प डेस्क की जो ऑफिशियल ईमेल आईडी है that is support at the rate ookul dot co, वहाँ पर भी आप लोग बात कर सकते हैं, हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर कोर्स परचेस करने के टाइम पर आपको कोई अगर इश्यू आता है या आपको कोई और डाउट है तो उसके लिए मैं आपके साथ एक मोबाइल नंबर शेयर कर रहा हूँ, व्हाट्सएप का नंबर है, इस पर भी आप लोग बात करके अपनी जो अभी प्रॉब्लम है उसको आप पूछ सकते हैं, जान सकते हैं, ठीक है। उसका भी वहाँ पर रिजॉल्व कर दी जाएगी वो, ठीक। नंबर है nine four nine eight zero eight six three eight zero, ठीक है। इस नंबर पर व्हाट्सएप करके आप लोगों का कोई भी अगर डाउट है कुछ तो आप क्लियर कर सकते हैं, कोई भी अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आप वहां पर पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.